और बड़ी खबर राइपुर से है जहां सीएम बगेल के दौरे से पहले और चक निरिक्षन मंत्री डहरिया करेंगे नगरिय निकायों का और चक निरिक्षन करने पहुचेंगे नगरिय निकायों में जनता से सीधा समवात किया जाएगा योजना और विकासकारों की समिक्ष कभी की जाएगी सीम के दौरे से पहले कल से शुरू होगा निरिक्षन बड़ी और एहम जानकर ये समय आपको बता रहे हैं जहां और चक निरिक्षन के लिए मंत्री टहरिया नगरिये निकायों का निरिक्षन करने के लिए पहुंचेंगे नगरिये निकायों में जनता से सीधा समवाद किया जाएगा सीम बगिल के दौरे से पहले और चक निरिक्षन हो रहा है योजना और विकास कारों की समिक्षा इसमें की जाएगी बता दे सीम के दौरे से पहले कल से निरिक्षन शुरू होगा CM के दौरे से पहले ये निरिक्षण कल से शुरू किया जाएगा जहां मंत्री डेहरिया नगरिये निकायों का और चक निरिक्षण करेंगे मेरे सायोगी वैभफ शिफ पांडे लगतार हमाई साथ राइपूर से जुड़े हैं वैभफ देखिए प्रदेश व्यापी दौरा शुरू होने वाला है CM भुपेज बगेल का लेकिन उससे पहले मंत्री डेहरिया नगरिये निकायों का और चक निक्षण करने के लिए पहुचेंगे कल से बिलकुल जिस तरह से मुख्यमंत्री भुपेज बगेल का दौरा कारेकरम तयार हुआ है उससे पहले तमाम जो मंत्री हैं विधायके वो अलर्ट मोड पर है कि कब मुख्य मंत्री भुपेज बगेल का कहा दौरा हो जाए और वहाँ पे वो अगर कोई कमी देखते हैं तो नाराज हो सकते हैं तो इसलिए वो उस नाराजगी को पहले से दूर तमाम मंत्री कर लेना चाहते हैं इसलिए आज जितने भी मंत्री जिनकों की प्रभार दिया गया है जिलो में वो अपने अपने प्रभारी जिलो में पहुचेंगे और मंत्री सीव कुमार डहरिया तो अलक से ही एक दोरा कारेक्रम अपना तयार कर चुके हैं और उसकी सुरवात वो सरगुजा संभाग से करने अधिकारियों के साथ समिच्छा भी करेंगे और योजनाओं की जानकारी लेंगे कि धरातल पर योजना किस तरह से क्रियान हो रही है चुकी सीव कुमार डहरिया उस इलाके में पहुंच रहे हैं जहां पर टीएस सीव का इलाका माना जाता है सरगुजा का अंचल और मंत्र और सत्ता के बीच की जो कड़ी है धूरी है उस पर भी एक समीकरण के तोर पर देखा जा रहा है मुख्यमंत्री भुपेज बगिल का दौरा दौरे से पहले मंत्री का दौरा और उस बीच में टीएस सीव का एक अलग से प्रदेश बर में दौरा तो इसके कई अलग-अलग माईने निकाले जा रहे हैं कि इस तरह के दौरे की आवश्यक्ता मंत्रियों को क्यों पड़ रही है मुख्यमंत्री भुपेज बगिल जब दौरा करने वाले हैं तो